गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में। तो फ्रेंड्स, आज हम सिलाई मशीन की जो पुरानी वाविन होती है या फिर यूज़ में नहीं आ रही होती है, उनका बहुत ही बढ़िया उपयोग बताने वाले हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने दो वाविन ली है सिलाई मशीन की। ये देखिए, आप देख सकते हैं अलग अलग डिज़ाइन की वाविन है। और ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर येलो ऑरेंज कलर की ऊन ली है और आसमानी कलर के मोती लिए हैं। आप किसी भी कलर की ऊन ले सकते हैं और किसी भी कलर के मोती ले सकते हैं अपनी पसंद अनुसार। तो चलिए फ्रेंड्स, बनाना शुरू करते हैं। तो ये देखिए, यहाँ पर सबसे पहले हमने सुई में ऊन पिरोली है। ये देखिए, आप देख सकते हैं। और यहाँ पर एक छोर से हम जो वाविन है उसमें गठान लगा लेते हैं। ये देखिए, यहाँ पर हम दो से तीन गठान लगाएंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने गठान लगा ली है और ये छोर ज़्यादा निकल रहा था तो इसको हमने कैंची से काट दिया है। और ये देखिए, इस प्रकार से हम ऊन को वाविन के चारों ओर लपेट देंगे। ये देखिए, सुई की सहायता से। ये देखिए, इस प्रकार से। ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही आसान है। सुई की सहायता से हम इस वाविन के बीच में से ऊन इस प्रकार से निकालते जाएंगे। ये देखिए, और फ्रेंड्स, इस वाविन के चारों ओर जब हम ऊन लपेटेंगे इस प्रकार सुई की सहायता से, तो ऊन को हमें ढीला नहीं रखना है, हमें ऊन को खींच कर लेना है। ये देखिए इस प्रकार से, ये देखिए इस प्रकार से हमें ऊन को खींच कर लेना है, ढीला नहीं रखना है हमें। तो ये देखिए फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने वाविन के चारों ओर ऊन लपेट दिया है। ये देखिए, ये देखिए चारों ओर हमने ऊन लपेट दिया है। ये देखिए, कहीं से भी वाविन नज़र नहीं आ रही है। अब हम यहाँ पर मोती पिरोएंगे। तो ये देखिए, इस प्रकार से एक बार हमने ऊन को इस प्रकार से निकाल लिया है ऊन के बीच में से। अब हम मोती पिरोएंगे। ये देखिए, इस प्रकार से हम सुई में मोती पिरो लेंगे। ये देखिए, और इनको इस प्रकार से लपेट देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर एक दो मोती कम है, तो अब हम और पिरो लेंगे। तो यहाँ पर हमने और मोती पिरो लिए हैं। और ये देखिए, इस प्रकार से हम इसके चारों ओर लपेट देते हैं। ये देखिए, और ये देखिए फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं वाविन के चारों ओर मोती अच्छे से आ गए हैं। और जो फर्स्ट मोती है उसमें से हम सुई निकाल लेते हैं इस प्रकार से। ये देखिए, और इसको थोड़ा खींच लेंगे। ये देखिए, टाइट कर लेंगे इसको, जिससे कि मोती ढीले ना रहें। और ये देखिए, इस प्रकार से हम ऊन के बीच में से सुई को इस प्रकार से निकाल लेंगे।
और ये देखिए उनको थोड़ा खींच कर लेंगे हम, जिससे कि मोती ढीले ना रहें। और ये देखिए बीच में भी हम एक मोती लगा देते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बीच में हमने एक मोती लगा दिया है। ये देखिए इसको अच्छे से सेट कर देते हैं हम यहाँ पर। ये देखिए इस प्रकार से यहाँ पर हम गठान लगा देते हैं। ये देखिए, और इसको कैंची से काट देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर बहुत ही बढ़िया और बहुत ही सुंदर फ्लावर बनकर तैयार है, आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपके पास भी पुरानी वाविन पड़ी हुई है या उपयोग में नहीं आ रही है, आप उसको फेंकना चाहते हैं, तो फ्रेंड्स फेंकने से पहले आप एक बार इस वीडियो को ज़रूर देखें। तो देखा फ्रेंड्स, आपने कितने कम समय में और कितने सरल तरीके से पुरानी वाविन से बहुत ही खूबसूरत फूल बनकर तैयार है। ये देखिए आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप भी इसी प्रकार का सुंदर फूल बनाना चाहते हैं, सुंदर फ्लावर बनाना चाहते हैं, तो आप इस तरीके का उपयोग ज़रूर कीजिए। तो फ्रेंड्स, वीडियो के एंड में आपसे यही रिक्वेस्ट है, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करने के बाद आल के बटन को ज़रूर दबाएं, क्योंकि जब भी कोई सी वीडियो अपलोड की जाए तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो मिलते हैं फ्रेंड्स अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।